बच्चों, कैसे हो आप? आज हम EVS वन या तो आप बोल सकते हो साइंस का हम फोर्थ चैप्टर करने वाले हैं, जिसका नाम है Environmental Balance. ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, करूंगा हिंदी में, ठीक है? तो इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना। और इस वीडियो के बाद मैं इस चैप्टर का क्वेश्चन आंसर्स भी दूंगा, जिसका लिंक आपको, अ, कमेंट सेक्शन या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, ठीक है? वहां से आप देख सकते हो। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखे हो तो देख लो। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक और लिंक दिया है, जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे जितने भी वीडियोज़ है वो सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे पांचवी क्लास के, ठीक है? चलो अभी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है Environmental Balance. Environmental Balance मतलब बच्चों क्या होता है, आप बोल सकते हो प्रकृति का बैलेंस, ठीक है? देखो यहाँ पे आपको क्या दिया है, ट्राई this. ये देखो आपको ट्राई करने बोला है, क्या है देखो, ask the elder in your family to take you to a river side और टू अ लेक साइड और स्ट्रीम। क्या बोल रहे हैं देखो, एल्डर मतलब क्या होता है बच्चों, बड़े बूढ़े जो घर में रहते हैं, ठीक है, बुजुर्ग आप बोल सकते हो, ठीक है। रिवर साइड मतलब नदी के किनारे, लेक मतलब तालाब। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि आप अपनी फैमिली में, जो आपके फैमिली में जो भी बुजुर्ग हैं उनको बोलो कि वो आपको नदी के किनारे लेकर जाए या तो कोई तालाब के किनारे लेकर जाए। देखो आप यहाँ पर देख सकते हो कैसे ये अंकल है, देखो अपने छोटे, अ, जो छोटे से उनका नाती या जो भी पोता है उनको देखो लेकर गए हैं। देखो ये बच्चे और बच्ची को लेकर गए हैं नदी या तो ये देखो कोई तालाब है उसके किनारे लेकर गए हैं। तो ऐसी आपको भी बोला है कि आप अपने जो भी आपके घर में जो बुजुर्ग हो, आपके दादा दादी या नाना नानी, उनसे बोलो कि आपको किसी नदी या तो तालाब के किनारे लेकर जाए। अब आगे क्या करना है आपको उसके बाद देखो, observing the various living things. देखो ये दोनों बच्चे क्या कर रहे हैं, ये ती-, सब लोग क्या कर रहे हैं, अलग-अलग जो जीव है उन, उन सबको ध्यान से देख रहे हैं। देखो यहाँ पे क्या है, make a list of all the living things you see there. Living things मतलब बच्चों आप क्या बोल सकते हो, जीव, ठीक है। क्या बोल रहे हैं कि आप जब नदी या तो तालाब के किनारे जब जाओगे तो वहां पे आप जो भी जीव देखो उनकी एक लिस्ट बनाओ, एक सूची बनाओ। If you do not know the names of any of the living things you see, make a note of them describing their shape, color, sound, shelter, etc. or draw their picture. क्या बोल रहे हैं कि अगर आपने जो भी जीव यहाँ पे देख रहे हो इसमें से किसी का भी नाम आपको नहीं पता है तो आप एक काम करो, उनका शेप मतलब उनका आकार लिखो, उनका रंग क्या है वो लिखो, वो कैसी आवाज़ निकाल रहे हैं वो लिखो, या तो वो कैसे घर में रह रहे हैं ये सब लिखो। या तो आप एक और काम कर सकते हो, उनकी पिक्चर, उनकी तस्वीर बना लो जिसका आपको नाम नहीं पता है। आगे क्या है, count how many types of living things you see. अब क्या बोल रहे हैं कि आपने वो नदी या तो तालाब के किनारे कितने तरीके के, कितने, अ, तरह तरह के जीव देखे हैं, उनको काउंट करो, गिनो। मतलब समझ लो आपने अगर, अ, मेंढक देखा, यहाँ पे देखो आप मेंढक देख सकते हो, यहाँ पे मेंढक है। उसके बाद देखो आप मछली देख सकते हो, फिश जिसको हम बोलते हैं, यहाँ पे गोट है, यहाँ पे देखो काऊ है, यहाँ पे बर्ड्स है, यहाँ पे रैबिट है। तो कितने हमने देखा, देखो one two three four five six, यहाँ पे देखो बटरफ्लाई है सेवन। तो हम सेवन टाइप के जीव देखे हैं। तो आपको ये काउंट करना है, अगर आप कितने टाइप के देखोगे वो आपको काउंट करके लिखना है। ओके, आगे देखो क्या है, now repeat the activity near your house, in the school garden और इन अ फील्ड। रिपीट मतलब बच्चों क्या, वापिस करना, या तो आप बोल सकते हो दोहराना, ठीक है। हाउस मतलब घर, स्कूल गार्डन मतलब जो आपके स्कूल के पास बागीचा है, फील्ड मतलब मैदान। क्या बोल रहे हैं कि अब आप एक काम करो, ये जो एक्टिविटी जो काम आपने किया है तालाब के किनारे जाके जीव को देखा, गिना कितने जीव देखे हो, और जो जिसके आपको नाम नहीं पता है उनका कलर, उनका रंग, उनका आकार, ये सब लिखा, या तो उनकी तस्वीर बनाई, यही सब काम आपको आपके घर के पास देख कर करना है, आपके घर के आजू बाजू क्या वहाँ पर देख के करना है, या तो आपका जो स्कूल का बागीचा है वहाँ पे देख के आपको करना है, या कोई मैदान में जाके, ठीक है। तो बच्चों वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे तो आपको कम ये सब दिखेंगे ना, क्योंकि नदी के किनारे या तो तालाब के किनारे अब अगर आप जाओगे वहाँ पे अलग-अलग जीव पानी पीने आते हैं, तो आपको ढेर सारे जीव देखने मिल जाएंगे। लेकिन यही कहीं और, जैसे कि आपके घर के पास, आपके स्कूल के जो बागीचा है वहाँ पे, या तो कोई मैदान में कम दिखेंगे, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं। अभी आगे क्या है आपको, कैन यू टेल, मतलब क्या आप बता सकते हो क्या। देखो, in the course of your observations did you notice any signs of the presence of living things though the living things themselves were not seen. क्या बोल रहे हैं आपको कि जब आप ऑब्जर्वेशंस कर रहे थे, मतलब ये सब आप देख रहे थे, तब आपको ऐसी कोई साइन, मतलब ऐसी कोई ऐसी कोई निशानी मिली जिससे आपको लगे कि वो कोई जीव है, वहाँ पे कोई जीव था, वहाँ पे पहले कोई जीव था, लेकिन अब वो खुद वहाँ पर है नहीं। ये कैसे बच्चों, देखो आगे आपको बताया कैसे आपको पता चलेगा कि यहाँ पे कोई जीव पहले था और वो चला गया है, तो कैसे आपको मालूम पड़ेगा। देखो, for example, did you notice any partly any partly eaten fruits और शेल्स। क्या बोल रहे हैं कि उदाहरण के तौर पर अगर आप कोई फल, कोई जो फल रहता है वो, या तो आ, कोई शेल रहता है वो खाकर फेंका हो, शेल मतलब क्या होता है जो छिलका, ठीक है, जो ऊपर रहता है। तो क्या बोले, क्या आप कोई फल का आधा खाया हुआ फेंका हुआ देख रहे हो तो आपको समझ में आएगा ना कि यहाँ पे कोई स्क्विरल या तो आप बोल सकते हो मंकी मतलब बंदर, ये सब कोई आया होगा, खा के आधा फल फेंक कर चला गया होगा। और आगे क्या है, फॉलन फेदर्स। फेदर मतलब क्या होता है बच्चों, पंख, मतलब गिरा हुआ पंख, कोई भी चिड़िया का या कोई और बर्ड्स का, वहाँ पे गिरा हुआ पंख देखकर आप मालूम कर सकते हो यहाँ पे कोई चिड़िया थी। एनिमल्स ट्रैक्स, Dung, droppings, nest, cocoons, eggs, honeycomb etcetera. और आप कैसे पता लगा सकते हो कि वहाँ पे कौन कोई जानवर था, जैसे कि जानवरों के आप बोल सकते हो पैर के निशान, या तो आप वहाँ पे जो डंग रहता है, मतलब जो एनिमल वेस्ट रहता है वो, मतलब आप बोल सकते हो जैसे एनिमल वेस्ट जो रहता है वो सब डंग में आता है। ओके, और देखो ये घोंसला आप कोई देखो, या तो कुकुन्स वहाँ पे देखो, या अंडा आप देखोगे, या तो मधुमक्खी का छत्ता देखोगे, तो ये सबसे आपको मालूम पड़ेगा कि ये जीव यहाँ पर रहता है या था यहाँ पर। तो वही आपको बोला है। अब आगे देखो क्या आपको सेकंड में, could you observe any micro organisms. क्या बोल रहे हैं, क्या आप कोई माइक्रो ऑर्गेनिजम्स देख पा रहे हो वहां पे? नहीं बच्चों, आप माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नहीं देख सकते हो। क्यों? क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं, उनको हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते, ठीक है, उन्हें हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते। तो इसमें आपका नो आ जाएगा आंसर। ओके, थर्ड क्या देखो, how many types of living things did you see at the places you visited. अब क्या पूछ रहे हैं कि आप कितने तरह के अलग अलग जीव देखा जहां जहां आप गए। कहाँ पे? पहले तो आप तालाब के किनारे गए, उसके बाद अपने घर के पास देखा, अपने स्कूल के गार्डन में देखा और एक मैदान में। तो हर जगह आपने कितने तरह के अलग अलग जीव देखे वो आपको पूछा है, ठीक है। आगे क्या देखो, do you think you saw all the kinds of living things that belong there. अब क्या बोल रहे हैं कि क्या आपको लगता है कि वहां पे जितने भी जीव रहते हैं आपको आपने सबको देख लिया है? अब बताओ बच्चों, ऐसा हो सकता है? नहीं ना, क्योंकि अगर आपने वहां पे जितने भी जीव देखे, जरूरी नहीं है वो वहां पे रहने वाले सारे जीव है। हो सकता है कुछ जीव कहीं चले गए होंगे पानी की तलाश में, खाने की तलाश में, या कोई और काम से, ठीक है। आगे क्या है देखो, did you see the same living things at various places और डिफरेंट वंस। अब क्या बोल रहे हैं, क्या आपने उसी तरीके के जो जीव है हर जगह उसी तरीके के जीव देखे हैं या अलग अलग रहते हैं जगह जगह पर? देखो बच्चों, कुछ कुछ जीव तो एक जैसे आप देखोगे, जैसे कि अगर आपने आ, कोई चिड़िया समझ लो आपने क्रो देखा, कौवा देखा, तो आप कौवा वहां पर देखोगे तो आपको कौवा कई कई जगह देखने मिल जाएगा। लेकिन अगर आप रैबिट देखोगे, खरगोश, खरगोश आपको हर जगह देखने नहीं मिलेगा, वो जहाँ हरी भरी जगह हरियाली वाली रहती है वहीं पर आपको देखने मिलेगा। तो आप बोल सकते हो कि हर जगह सेम जीव नहीं दिखते हैं, अलग अलग दिखते हैं। ओके, आगे क्या है देखो, the variety we see in all living things that belong to a particular area is called biodiversity of that place. क्या बोल रहे हैं कि जो हम अलग अलग तरीके के जीव देखते हैं तो वो क्या रहता है, मतलब जो हम अलग अलग जगहों पर, समझ लो आप एक जगह गए, तालाब के किनारे, वहाँ पे जो आपने अलग अलग तरीके के जीव देखे हैं ना, उसको बोलते हैं वो जगह की बायोडाइवर्सिटी हम बोलते हैं, ठीक है। वही यहाँ पे बताया। आगे देखो अभी आपको क्या है, आगे आपको कैन यू टेल, मतलब क्या आप बता सकते हो, क्या देखते हैं, which one of the places you visited shows greater bio biodiversity. क्या बोल रहे हैं कि आपने जो भी जगह विजिट किया है, जहाँ पर भी आप गए हो, उस उन जगहों में से सबसे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी कहाँ पर थी। मतलब मैं आपको बताता हूँ आस, आसान शब्दों में कि आप जहाँ जहाँ गए हो आपको कहाँ पर ज़्यादा जीव, मतलब ज़्यादा जानवर कहाँ देखने को मिले हैं, ज़्यादा हरियाली कहाँ देखने को मिली है। तो बच्चों देखो इसका एक सिंपल आंसर है, अगर आप कोई ऐसी जगह जाओगे जहाँ पर ज़्यादा आपको जानवर, चिड़िया और हरियाली आपको देखने मिले, वो जगह है जंगल। क्योंकि जहाँ पे इंसान लोग रहते हैं वहाँ पे आपको ज़्यादा हरियाली नहीं देखने मिलेगी, ना ज़्यादा जानवर ना ज़्यादा चिड़िया देखने मिलेंगी, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं। यहाँ पे क्या है, to study the biodiversity of a place scientist make a large number of observations. क्या बोल रहे हैं बच्चों कि किसी भी जगह की बायोडाइवर्सिटी को जा, जानने के लिए, पढ़ने के लिए जो साइंटिस्ट रहते हैं, जो वैज्ञानिक रहते हैं, वो बहुत ही ध्यान से उस जगह के बारे में पढ़ते हैं, उस जगह को ऑब्जर्व करते हैं, ध्यान से देखते हैं, ठीक है। बायोडाइवर्सिटी क्या है बच्चों, उस जगह के बारे में जानना, वहाँ पे कौन से जीव रहते हैं, कैसी वहाँ की हरियाली है, कैसे कौन से पेड़ पौधे हैं, वो सब, ठीक है। ये सब जानने के लिए जो वैज्ञानिक रहते हैं बहुत ही ध्यान से उस जगह को ऑब्जर्व करते हैं, देखते हैं। आगे क्या है, they make these observation in different conditions such as day and night, in different seasons etcetera. और क्या बोल रहे हैं कि जो वैज्ञानिक रहते हैं इन जगहों को जो ऑब्जर्वेशन करते हैं, इन जगहों के जो ध्यान से देखते हैं, वो अलग अलग कंडीशन के हिसाब से देखते हैं। जैसे कि वो दिन में देखते हैं वहाँ पे कैसा, कैसी कंडीशन है, कैसा वहाँ का माहौल है, फिर रात के टाइम वो देखते हैं, उसके बाद अलग अलग सीज़न मतलब मौसम में वहाँ पे देखते हैं क्या क्या चल रहा है। तो ये सब, ये, ये सब कंडीशंस का इस्तेमाल करके जो साइंटिस्ट, जो वैज्ञानिक रहते हैं, वहाँ की बायोडाइवर्सिटी के बारे में पता करते हैं। आगे क्या है देखो, they use special devices to make observation of living things that are found at great heights और depth as well as of micro organisms. क्या बोल रहे हैं बच्चों देखो कि जो वैज्ञानिक रहते हैं वो बहुत ही खास यंत्र का इस्तेमाल करते हैं इन जानवरों के बारे में पढ़ने के लिए, समझने के लिए। जैसे कि जो जानवर बहुत ही ज़्यादा ऊंचाई पर रहते हैं या जो जानवर बहुत ही ज़्यादा गहराई में रहते हैं पानी के अंदर आप बोल सकते हो, या जो ऐसे जीव जो बहुत ही ज़्यादा छोटे रहते हैं। तो देखो बच्चों जो, जो जीव बहुत ही ज़्यादा ऊंचाई पर रहते हैं उनको अगर देखने के लिए तो क्या करते हैं वैज्ञानिक लोग, ड्रोन ये सब का इस्तेमाल करते हैं। या तो ऐसे जीव जो बहुत ही ज़्यादा पानी के नीचे रहते हैं, गहराई में रहते हैं, तो उनके लिए वो अलग यंत्र यूज़ करते हैं जो पानी के अंदर जाता है। या तो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं जो बहुत ही ज़्यादा छोटे रहते हैं, जिनको हम अपनी आंखों से देख नहीं सकते हैं, उनको देखने के लिए, उनके बारे में जानने के लिए साइंटिस्ट लोग क्या करते हैं, माइक्रोस्कोप जो रहता है उसका इस्तेमाल करते हैं। ओके, चलो आगे देखो अभी क्या है, observations of many scientists are brought together and studied again. और क्या बोल रहे हैं कि जब ऑब्जर्वेशन होता है ना तो बहुत सारे वैज्ञानिक मिलके ऑब्जर्वेशन करते हैं, तो सबके ऑब्जर्वेशन को एक साथ लाया जाता है और उसको वापस पढ़ा जाता है, उसके बारे में वापस जांच की जाती है। Only when all such efforts are made over a long period of time can we be sure of the biodiversity of a place. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे बच्चों कि जब ये सब जो कोशिश है, ये सब जो मेहनत है बहुत लंबे समय तक की जाती है, तब हम पक्का बोल सकते हैं कि वहाँ की बायोडाइवर्सिटी ये है। मतलब वहाँ पे ये जीव रहते हैं, ये जानवर रहते हैं, ये बर्ड्स मतलब ये चिड़िया रहती है, ऐसे वहाँ के पेड़ पौधे हैं, तब जाकर हम बोल सकते हैं। ठीक है, ऐसा नहीं कि एक बार में गए आधे घंटे में पूरी जगह को देखे और हम बता देंगे, ऐसे नहीं, कई महीने लग जाते हैं, साल लग जाते हैं वहाँ के बारे में जानने के लिए। ठीक है, चलो अभी आगे देखते हैं। आगे अगले पेज पे क्या है आपको, यहाँ पे आपको द इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट मतलब बच्चों क्या होता है, आप बोल सकते हो वातावरण, आप बोल सकते हो। ठीक है, देखो क्या है, the surroundings and the conditions in those surroundings which affect the life of the organisms there are together known as their environment. क्या बोल रहे हैं बच्चों, देखो कि जो आजू बाजू का माहौल है और वहां पे जैसे जो कंडीशन है, और वो कंडीशन जब जीव को, जीव पर अफेक्ट करती है, असर करती है, उसे हम बोलते हैं इन्वायरमेंट। ठीक है, मतलब कि जो जीव जहां पर रहते हैं उनके आजू बाजू कैसी कंडीशन है, कैसा माहौल है और उन पे क्या असर पड़ता है, तो उस कंडीशन को हम इन्वायरमेंट बोलते हैं। Okay, it includes many components such as sunlight, air, water, soil, plants and animals. क्या बोल रहे हैं कि इन्वायरमेंट में बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं। इन्वायरमेंट में क्या क्या आता है, सूरज की रोशनी आती है, हवा आती है, पानी आता है, मिट्टी आती है, पेड़ पौधे आते हैं और जानवर आते हैं। ठीक है, अब देखो आगे क्या है, living and non living things are dependent on each other. क्या बोले बच्चों कि जो लिविंग, जो मतलब जीव है और जॉन जो नॉन लिविंग मतलब कि जो जीव नहीं है, जो नॉन लिविंग थिंग्स है, नॉन लिविंग थिंग्स बच्चों क्या होता है, जो खुद से हिल नहीं सकते हैं, बोल नहीं सकते, वो नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं। ठीक है, जिनमें जान नहीं होती, आप आसान शब्दों में बोल सकते हो। ठीक है, तो वही बोल रहे हैं कि लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स एक दूसरे पर निर्भर होते हैं। क्या है आगे, there is a lot of give and take और इंटरेक्शंस बिटवीन देम। क्या बोले कि जो ये लिविंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स होते हैं इनके बीच में बहुत सारा इंटरेक्शन होता है, मतलब आप बोल सकते हो तालमेल होता है, वो एक दूसरे से बहुत कुछ लेते हैं देते हैं, भले से वो एक दूसरे से बात नहीं कर सकते हैं लेकिन उन, उनके बीच में लेन देन होता है। ठीक है, environmental science studies these interactions. क्या बोले कि जो इन्वायरमेंटल साइंस है, जो हम ये सब्जेक्ट है हमारा, ये बुक है, बोल रहे हैं कि ये इन सब इंटरेक्शन मतलब इन सब जो तालमेल है इनके बीच में लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स के, वो पढ़ते हैं। ठीक है, अभी देखो आगे आपको क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे आपको है look at the pictures of the living and non living things shown below. क्या आपको बोल रहे हैं कि जो आपको ये तस्वीर नीचे गई दी गई है लिविंग और नॉन लिविंग मतलब जीवित और जो जीवित नहीं है ऐसी चीज़ों के, तो वो आप देखो। और क्या बोला है, discuss the mutual relationship between these various factors of the environment. और क्या बोल रहे हैं, डिस्कस मतलब क्या, चर्चा करना। क्या बोले कि आप चर्चा करो कि इन, इन जो लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स है, मतलब जो जीव है और जो जीव नहीं है, मतलब ये पत्थर हो गया, ये तालाब हो गया, ये सब का आपस में इनके कैसे रिलेशनशिप है, कैसे आपस में तालमेल है, वो आपको बताना है, ठीक है। तो बच्चों देखोगे अगर आप इनके बीच में क्या रिलेशन है, अगर आप ऐसे देखने जाओगे तो देखो ये जो पत्थर रहता है, पत्थर में देखो चूहा जो रहता है वो अपना घर बनाता है, ठीक है, वहाँ पे वो चूहा रहता है, ओके। और देखो ये तालाब है, तालाब से क्या फ़ायदा मिलता है, तालाब के यहाँ देखो सारे जानवर पानी पीने के लिए जाते हैं। और देखो ये देखो ये पेड़ का जो तना है, इसमें जो ये वल्चर आप बोल सकते हो, ये जाके अपना यहाँ पे घर बनाते हैं, या तो ये जो कीड़े मकोड़े रहते हैं वो रहते हैं वहाँ पर, सांप भी इसमें रहते हैं, ठीक है। और ये देखो यहाँ पे सन है, यहाँ पे आप नीचे देखो सन है, तो सूरज से जो सूरज है इससे क्या फ़ायदा होता है बच्चों, इससे सारे जानवरों को रोशनी मिलती है, उसमें वो अपना शिकार करते हैं, ठीक है। और देखो कि यहाँ पे बारिश, बारिश से क्या फ़ायदा होता है जानवरों को, बारिश से सारे जानवरों को पानी पीने के लिए मिलता है, जंगल में हरियाली आ जाती है जिससे घास फूस आते हैं, और वो जो भी, जो भी घास फूस खाने वाले जानवर है, जो शाकाहारी जानवर है, उन्हें खाने के लिए मिलता है। और उनके खाने के बाद जो मांसाहारी जानवर है, मतलब जो जानवर मांस खाते हैं, उन्हें उन जानवरों को खाने का मौका मिलता है क्योंकि वो बाहर आते हैं खाने के लिए। तो ये सब रहता है आपस में तालमेल लिविंग थिंग्स और नॉन लिविंग थिंग्स के, ओके। चलो अभी आगे देखते हैं क्या है। अभी यहाँ पे देखो आपको क्या दिया गया है, the food chain. Food chain मतलब बच्चों क्या होता है, जो आ, खाने की जो आप बोल सकते हो जो साइकिल रहती है, मतलब कि जैसे कि देखो यहाँ पे आपको बताया है, देखो यहाँ पे आपको क्या बोला है, look at the pictures below, मतलब कि आप नीचे वाली तस्वीर देखो। यहाँ में देखो क्या होता है, ये घास है, देखो पहले ये सूरज है, सूरज से घास जो रहती है वो अपना खाना बनाती है और घास उगती है, हरी भरी होती है, और इस घास को ये, ये खाता है, ग्रास हॉपर खाता है, और इस ग्रास हॉपर को ये चिड़िया खाती है। देखो यहाँ पे क्या होता है, ग्रास हॉपर ईट ग्रास। क्या बोले कि जो ये ग्रास हॉपर है ये क्या खाता है, घास को खाता है, और लीव्स और पत्तियों को खाता है, ये घास और पत्तियां खाता है। बर्ड्स ईट ग्रास हॉपर, और जो चिड़िया है ये ग्रास हॉपर को खाती है, ठीक है। तो ऐसा ये होता है फूड चेन, ठीक है बच्चों। आगे देखो क्या है, कैन यू टेल, मतलब क्या आप बता सकते हो क्या, देखो वो ईट बर्ड्स, मतलब कि चिड़िया को कौन खाता है। तो बच्चों अगर आप देखोगे चिड़िया को खाने वाला कौन रहता है, आप देखोगे चिड़िया को खाने वाले बहुत सारे लोग हैं, जैसे कि सांप खाता है चिड़िया को, और जो वल्चर, जो चील ये सब रहते हैं वो खाते हैं, और इंसान भी चिड़िया को खाते हैं मार के, या तो बिल्ली रहती है वो भी खाती है चिड़िया को। तो देखो चिड़िया को खाने वाले ये सारे लोग हैं। सेकंड क्या है, what is the food of plants. क्या बोल रहे हैं कि जो प्लांट्स है, जो पेड़ पौधे हैं, उनका खाना कौन सा होता है। तो बच्चों जो पेड़ पौधे हैं उनका खाना क्या रहता है, वो ज़मीन से पानी लेते हैं और सूरज से रोशनी लेते हैं और हवा से कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। इन तीनों चीज़ों से वो अपना खाना बनाते हैं। जो ये जो खाना अपना बनाते हैं, जो प्रक्रिया से, जो प्रोसेस से, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस के द्वारा ये अपना खाना बनाते हैं। ठीक है बच्चों, चलो अभी आगे देखते हैं क्या है। Look at the picture below. क्या बोले आपको कि जो तस्वीर ये दी गई है इसको देखो। क्या है बच्चों, देखो ये चेन है ना, देखो चेन है ना, ठीक है। तो मतलब हमें इससे कुछ प्रेरित होकर कुछ हमें बताया गया, पढ़ाया गया। देखो क्या है, there are several links in the chain. Several मतलब जो कई, क्या बोले कि ये चेन में जो चेन है ये, इसमें कई लिंक है। देखो लिंक मतलब क्या, जो जोड़ है बच्चों। देखो ये, ये है पहला वाला चेन, उसमें देखो यहाँ पे देखो एक जोड़ लगा है, फिर दूसरा चेन है एक और जोड़ लगा है, उसके बाद एक और चेन है उसमें एक और जोड़ लगा है, ठीक है, वही बताया। आगे देखो क्या है, if the link were to separate from each other could they be called a chain. क्या बोल रहे हैं कि अगर जो लिंक है मतलब ये बीच का, इसको हम निकाल दे तो क्या हम उसे चेन बोलेंगे? नहीं बोलेंगे बच्चों, क्योंकि चेन क्या होता है, जो एक साथ पूरा जुड़ा रहे, ओके, उसको हम चेन बोलते हैं। आगे क्या है, even though each link is complete object it is joined to the link before and after it. क्या बोल रहे हैं कि या अगर यहाँ तक कि अगर एक ये जो चेन है पूरा एक ऑब्जेक्ट है, लेकिन फिर भी देखो यह पीछे से और आगे से ये लिंक से जुड़ा हुआ है। कोई भी आप देख लो, यहाँ पे भी देखो ये पीछे से एक लिंक से जुड़ा हुआ है और आगे से भी एक लिंक से जुड़ा हुआ है, वो यहाँ पर बता रहे हैं, ठीक है। आगे क्या है देखो, if any link comes loose the chain is broken. और क्या बोल रहे हैं कि अगर कोई भी लिंक लूज हुई, इसमें से कोई भी लिंक अगर लूज हुई तो चेन टूट जाएगा। होता है ना बच्चों, साइकिल का भी चेन देखो जो रहता है वो जुड़ा रहता है आपस में, एक भी लिंक अगर लूज होती है तो क्या होता है, वो चेन टूट जाता है, ठीक है। तो वही यहाँ पे आपको बोला है। आगे देखो क्या है, in the first picture we see the sun, some plants, a grasshopper and a bird. क्या बोल रहे हैं कि पहली तस्वीर में हम क्या देखते हैं, सूरज देखते हैं, कुछ पेड़ पौधे देखते हैं और एक ग्रास हॉपर देखते हैं और एक चिड़िया देखते हैं। देखो ये वाली तस्वीर की बात हो रही है। यहाँ पे देखो हम सूरज देख रहे हैं, कुछ छोटे छोटे पेड़ पौधे देख रहे हैं, ग्रास हॉपर देख रहे हैं और चिड़िया देख रहे हैं, ठीक है। इस तस्वीर की बात की है। आगे देखो क्या है, दे आर ऑल कनेक्टेड. ई क्या बोल रहे हैं कि ये जो सब जो ये सारे हैं, सूरज, पेड़ पौधे छोटे छोटे, ग्रास हॉपर और बर्ड, ये सब आपस में कनेक्टेड है, आपस में जुड़े हुए हैं।
कैसे जुड़े हुए बच्चों? देखो, मैंने आपको बताया था ना, देखो सूरज की रोशनी से ये घास उगती है, उसके बाद इस घास को ये ग्रास हॉपर खाता है और इस ग्रास हॉपर को चिड़िया खाती है। अगर बच्चों देखो हम यहाँ से इसको निकाल दे तो ग्रास हॉपर होगा ही नहीं, क्योंकि इसका खाना तो चला गया, तो ये कुछ खाएगा ही नहीं, तो ये तो पहले ही मर जाएगा। और जब ये जब ये नहीं रहेगा तो चिड़िया भी नहीं खा पाएगी, चिड़िया को भी खाना नहीं मिलेगा। या तो अगर आप एक सूरज को निकाल दो, इसको रखो, तो सूरज जब नहीं रहेगा तो घास ही नहीं उगेगी, ना ग्रास हॉपर रहेगा, तो चिड़िया के पास भी कुछ खाना नहीं रहेगा। मतलब सारी चीज़ें इसमें ज़रूरी है, सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ठीक है, वही यहाँ पे बताया है। चलो आगे अभी, आगे भी आपको क्या है, each of the component plants, grasshopper, bird is food for the next one. क्या बोल रहे हैं कि जो हर एक कंपोनेंट है, जैसे कि जो प्लांट है, जो छोटे छोटे पेड़ पौधे हैं, ग्रास हॉपर है और जो चिड़िया है, सब एक दूसरे का एक दूसरे का खाना है। कैसे बच्चों? तो जो घास फूस है वो ग्रास हॉपर का खाना है, ग्रास हॉपर चिड़िया का खाना है। वही यहाँ पे बता रहे हैं कि हर एक चीज़ एक दूसरे का खाना है। ओके, आगे क्या है, that is why we say that they form a chain. क्या बोल रहे हैं कि इसी कारण हम बोलते हैं कि वो चेन बनाते हैं, क्योंकि देखो एक के बाद एक वो आ रहे हैं ना कि ये ये इसको खाता है और उसके बाद ये इसको खाता है, ये इसको खाता है, मतलब एक के बाद एक आ रहे हैं। अब देखो आगे क्या है, each of these component is a link in a food chain. क्या बोल रहे हैं कि जो हर एक कंपोनेंट है वो एक दूसरे के लिए लिंक है फूड चेन में, मतलब खाने का जो चेन है। जैसे बच्चों देखो ये वाला चेन होता है, वैसे ही ये खाने का चेन है। देखो समझ लो ये जो लिंक बीच में है, समझ लो इन सबको लिंक मान लो, ये लिंक है, ये लिंक है, ये लिंक है, ठीक है। तो ये फूड चेन का, फूड चेन का ये लिंक है। इसमें से कोई भी लिंक अगर निकला तो पूरा सब फूड चेन टूट जाएगा, मतलब कोई भी जिंदा नहीं रह पाएगा ये लोग में से, ठीक है। वही यहाँ पर बताया गया है। चलो अभी आगे देखते हैं क्या है। यहाँ पे क्या है, कैन यू टेल, मतलब क्या आप बता सकते हो, क्या बात। देखो look at the picture, picture मतलब क्या बच्चों, तस्वीर, मतलब बोल रहे, बोल रहे हैं कि ये तस्वीर को देखो, क्या है, what is that deer's food. क्या बोल रहे हैं कि ये जो डियर है, मतलब जो हिरन है ये, इसका खाना क्या है। तो बच्चों ये तो आप आसानी से बता सकते हो ना, आप बताओ ये हिरन का खाना क्या है, चलो बताओ कमेंट सेक्शन में बताओ, ऐसे बताओ क्या है खाना। बिल्कुल सही बच्चों, ये जो हिरन है इसका खाना क्या है, घास फूस पेड़ पौधे जो है वो खाना है इसका। ओके, आपने बिल्कुल सही बताया। अब देखो आगे एक और आपको बताना है, what is the food for the tiger. क्या पूछ रहे हैं कि ये जो टाइगर है इसका खाना क्या है, बताओ बच्चों। आपने तो टीवी में डिस्कवरी ये सब पे देखा होगा ना, इसका खाना क्या है इसका बताओ। बिल्कुल सही बच्चों, इसका खाना होते हैं जो जानवर, जो शाकाहारी जानवर रहते हैं वो जानवरों को ये टाइगर खाता है। जैसे कि ये डियर हो गया, या तो आप बोल सकते हो जो बाकी जो जानवर है, कभी कभी ये जो रैबिट रहते हैं उसको भी खा लेते हैं, या तो जीब्रा रहते हैं उसको भी खाते हैं, एलिफेंट के छोटे छोटे बच्चों को भी खाते हैं। तो ये सभी इस टाइगर का खाना होते हैं। ओके, आगे क्या है देखो अभी आपको, The picture the picture below shows another food chain. Picture मतलब बच्चों क्या तस्वीर, क्या बोल रहे हैं कि जो तस्वीर नीचे दी गई है आपको ये वाली, ये एक और फूड चेन बत, ब, बता रही है, मतलब खाने का जो चेन रहता है वो बता रही है। कैसे बच्चों, देखो ये देखो, ये है सूरज, ठीक है, और यहाँ पे देखो एक कैटरपिलर है। कैटरपिलर क्या कर रहा है, पत्तियां खाता है, ठीक है। कैटरपिलर एक छोटा सा कीड़ा होता है। अब देखो बीच में आपको क्वेश्चन मार्क दिया है, मतलब यहाँ पे क्या आएगा, जिसको ये आउल खाता है, मतलब उल्लू, उल्लू बोलते हैं वो खाता है। तो बच्चों देखो कीड़े मकोड़े क्या खाते हैं, जो छोटी चिड़िया रहती है वो खाती है, और उस छोटी चिड़िया को देखो ये उल्लू खाता है। देखो आप देख रहे हो ना, इसके पास देखो छोटी सी चिड़िया है, देखो खा रहा है ना ये, वो रहेगा यहाँ पे, ये चिड़िया इसे खाएगी। देखो सूरज की रोशनी से पेड़ पौधे होंगे, पेड़ पौधे को ये छोटे से कीड़ा खाता है कैटरपिलर, और उस कैटरपिलर को ये चिड़िया खाएगी, और उस चिड़िया को ये आउल खाएगा, उल्लू खाएगा, ठीक है। आगे क्या है देखो अभी आपको यहाँ पे आपको क्या बताया है, you have to guess the missing link in it. क्या बोल रहे हैं कि जो मिसिंग लिंक है, मतलब यहाँ पे जो नहीं दिया हुआ जो जीव जिसे ये उल्लू खाएगा वो आपको बताना है। Look at the first and the third picture. क्या बोल रहे हैं कि पहली तस्वीर और तीसरी तस्वीर को देखो। Think the connection between them and complete the chain. क्या बोल रहे हैं कि इनके बीच में क्या कनेक्शन है, क्या जोड़ है, वो सोचो और इस फूड चेन को कंप्लीट करो। तो बच्चों यहाँ पे क्या आएगा, मैंने बताया ना आपको, ये चिड़िया, क्योंकि चिड़िया देखो ये, ये इसको खाएगी कैटरपिलर को, चिड़िया खाएगी, और चिड़िया को ये आउल खाएगा, उल्लू खाएगा, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं क्या है। देखो बच्चों अभी आगे आपको क्या बोल रहे हैं, in nature there are many food chains. क्या बोल रहे हैं कि जो नेचर है, जो हमारी प्रकृति है, उसमें बहुत सारे फूड चेन है। जैसे हमने ये फूड चेन देखा है ना, पहले हमने देखा था कि वो जो ग्रास हॉपर है वो घास को खाता है और उस ग्रास हॉपर को चिड़िया खाती है। और एक और हमने देखा था कि वो कैटरपिलर है वो पत्ती को खाता है। यहाँ पे देखो ये वाला कैटरपिलर पत्ती को खाता है, उस कैटरपिलर को मतलब उस कीड़े को चिड़िया खाती है और उस चिड़िया को ये उल्लू खाता है, आउल खाता है। तो ऐसे ही बोले प्रकृति में ऐसे तरीके के बहुत सारे फूड चेन होते हैं। देखो यहाँ पे क्या है, if one of the links in chain becomes extinct can the food chain last. Extinct मतलब बच्चों गायब हो जाना, विलुप्त हो जाना, बोलते हैं ना विलुप्त, जैसे डायनासोर एक्सटिंक्ट हो गए ना उसी को बोलते हैं। क्या बोल रहे हैं कि अगर जो लिंक है फूड चेन में, जो लिंक है एक भी गायब हो गई, क्या ये फूड चेन रह पाएगा? बच्चों बताओ, नहीं रह पाएगा ना, क्योंकि वो जानवर ही नहीं रहेगा तो जो क्या खाएंगे। अब देखो मैं आपको बताता हूँ, अब समझ लो ये घास फूस चली गई तो ये कैटरपिलर जो कीड़ा है इसके खाने के लिए तो बचेगा ही नहीं कुछ, तो जब वो नहीं खा पाएगा तो चिड़िया के खाने के लिए ये कीड़ा भी नहीं रहेगा, तो चिड़िया भी मर जाएगी, और ये उल्लू के खाने के लिए भी कुछ नहीं बचेगा तो ये उल्लू भी मर जाएगा। तो ऐसे जो फूड चेन है वो टूट जाएगा, नहीं रह पाएगा, ठीक है। चलो आगे देखते हैं अभी आगे क्या है आपको, यहाँ पे देखो बच्चों, यहाँ पे भी आप एक, आपको एक और फूड चेन बताया गया है।
यहाँ पे क्या फूड चेन है बच्चों, देखो यहाँ पे सूरज है, सूरज की मदद से ये घास फूस जो पेड़ पौधे छोटे छोटे वो उगते हैं, और इस घास फूस को एक रैबिट मतलब एक खरगोश खाता है, और इस खरगोश को ये सांप खाता है, ठीक है। ये भी हो गया एक और फूड चेन। देखो इस घास को ये रैबिट खाता है मतलब खरगोश खाता है, इस खरगोश को ये सांप खाता है। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं क्या है। The food web. Food web क्या होता है बच्चों, देखते हैं। फूड वेब मतलब कि उसमें जो फूड चेन में खाली कुछ जानवर आते हैं ना, फूड वेब में बहुत सारे जानवर आते हैं, ठीक है। देखो क्या है, observe the various food chains shown in the picture below. क्या बोल रहे हैं कि जो नीचे आपको ये तस्वीर दी गई है फूड चेन की बहुत सारी, इसको देखो और समझो। देखो यहाँ पे क्या है, a food, a food web formed by the interlinking of several food chains. क्या बोल रहे हैं, जो फूड वेब होता है तो क्या होता है कि बहुत सारे जो फूड चेन्स होते हैं उनको मिलाकर फूड वेब बनता है। देखो अभी मैं आपको बता दूं बच्चों, यहाँ पे ये घास फूस है, ठीक है। इस घास फूस को कौन खाता है, देखो ये जानवर खाता है, ये, ये जानवर खाता है, आप बोल सकते हो हिरन खाता है, और इसी घास को एक कैटरपिलर खाता है, सॉरी एक ग्रास हॉपर खाता है, और एक कैटरपिलर खाता है, और खरगोश भी खाते हैं। तो ये सारे जानवर घास फूस खाते हैं। अब देखो ये जानवर को कौन सा जानवर खाता है, देखो ये लोमड़ी खाती है, फॉक्स, और इसको कौन खाता है, लायन खाता है, मतलब शेर भी खाता है। ओके, अब देखो इसी घास को ये ग्रास हॉपर खाता है, और ग्रास हॉपर को कौन खाता है, ये चिड़िया खाती है, बर्ड, और एक मेंढक भी खाता है, और एक चूहा भी खाता है, ठीक है, चूहा भी खाता है। और देखो बच्चों, अगर आप देखोगे इस ग्रास हॉपर को, इस ग्रास हॉपर को चिड़िया खाती है, नहीं आप यहां पर देखो, इस ग्रास हॉपर को ये मेंढक खाता है, और देखो मेंढक को फिर कौन खाता है, सांप खाता है। तो ये हो गया देखो फूड चेन। कैसे हो गया, फूड चेन हो गया। यहाँ पे ये खाता है, मेंढक इसको खाता है, मेंढक को सांप खाता है। और एक और देखो बच्चों, इस ग्रास हॉपर को कौन खाता है, आप देखोगे इस ग्रास हॉपर को चूहा खाता है, और चूहा को देखो सांप खाता है, और सांप को, अ, अ, इसको चूहे को जो वल्चर रहता है वो खाता है, और सांप को भी वल्चर खाता है। देखो एक और फूड चेन हो गया। ग्रास हॉपर घास खाता है, घास को ग्रास हॉपर को चूहा खाता है, चूहे को सांप खाता है, और सांप को वल्चर खाता है, और चूहे को भी वल्चर खाता है, ठीक है। एक और फूड चेन हो गया। ओके, यहाँ पे देखो ये, ये हमने एक देखा था ना, इस घास को ग्रास हॉपर खाता है, ग्रास हॉपर को मेंढक, मेंढक को सांप खाता है, और सांप को वल्चर खाता है। देखो ये फूड चेन है, देखो यहाँ से ऐसे जाता है। ओके, अब देखो एक और है हमारा, ये हमारा कैटरपिलर मतलब कीड़ा है। अब देखो जो कीड़ा रहता है वो कीड़े को चिड़िया खाती है, हमने देखा था। ओके, अब देखो आगे वाले पे आते हैं। ये देखो ये है हमारे पास कुछ फ्रूट्स है, ठीक है, फल है। देखो ये फल को कौन खाता है, चूहा खाता है, और ये गिलहरी जो रहती है जिसको हम स्क्विरल बोलते हैं इंग्लिश में, वो खाती है, और रैबिट जो खरगोश रहते हैं वो खाते हैं, और ये कैटरपिलर, ये इसकी पत्तियों को कैटरपिलर खाता है, मतलब एक कीड़ा खाता है।
अब देखो यहाँ पे हमने देखा था कैटरपिलर को तो चिड़िया खाती है, मतलब इस पत्तियों को ये कीड़ा खाता है, इस कीड़े को चिड़िया खाती है। और क्या है देखो उसके बाद ये रैबिट इसको खाते हैं, फल जो है इसमें और पत्तियाँ ये रैबिट खाता है, और रैबिट को कौन खाता है, इस रैबिट को मतलब खरगोश को ये वल्चर खाती है। और देखो ये जो रैबिट है ना इस घास फूस को भी खाते हैं, तो ये लोग घास ये सब खाते हैं ना, ये घास को खाएँगे और इन रैबिट को खरगोश को वल्चर खाती है। और देखो रैबिट को और कौन खाता है, शेर खाता है, ठीक है। अब देखो हमारा क्या बचता है, स्क्विरल मतलब गिलहरी। गिलहरी देखो ये जो फ, फ, इसमें फल लगे हुए वो खाती है ये गिलहरी, और गिलहरी को कौन खाता है, वल्चर खाता है, ठीक है। ये जो रहता है वल्चर नहीं आप बोल सकते चील खाता है, ठीक है। अब देखो इसको फ, ये फल को कौन खाता है, चूहा भी खाता है, और चूहे को कौन खाता है बच्चों, सांप। और सांप को कौन खाता है, ये जो चील है वो खाती है सांप को, और देखो चूहे को भी वही खाती है, ओके। और देखो ये गिलहरी को भी वही खाती है। तो देखो ये बन जाता है फूड वेब बच्चों, मतलब एक दूसरे को ये इसका खाना बनता है, ये इसका खाना बनता है, ये इसका खाना बनता है, और देखो यहाँ पे ये इसका खाना बनता है, और इसको ये लोमड़ी खा जाती है। फिर उसके बाद देखो ये खरगोश को भी लोमड़ी खा जाती है। यहाँ पे अगर आप देखो ये बहुत लंबा फूड चेन है। देखो घास को ये कैटरपिलर ये ग्रास हॉपर खाता है, उसको मेंढक खाता है, और मेंढक को सांप खाता है, और सांप को ये चील खा जाती है, ठीक है। इसको बोलते हैं हम फूड वेब, ओके बच्चों। चलो अभी आगे देखते हैं क्या है। यहाँ पे आपको क्या बोला है, कैन यू टेल, मतलब क्या आप बता सकते हो क्या। देखो find the different food chains of which the worm and the mouse form a link. क्या बोल रहे हैं कि आप अलग अलग तरीके का फूड चेन ढूंढो जिसमें एक चूहा और एक वॉर्म जो कीड़ा रहता है वो एक लिंक बनाते हैं। तो बच्चों अगर आप देखोगे एक चूहा और एक जो वॉर्म रहता है, जो एक कीड़ा रहता है, वो लिंक कैसे बनाते हैं। देखो बच्चों जो कीड़े रहते हैं वो छोटे छोटे कीड़े रहते हैं, वो ज़मीन के अंदर रहते हैं, वो ज़मीन को उपजाऊ बनाते हैं, तो वहाँ से अच्छे अच्छे पेड़ पौधे आते हैं छोटे छोटे। तो उन जो पेड़ पौधे घास फूस रहते हैं उसे चूहा खाता है, और चूहे को फिर उसके आगे वाले जो भी जानवर रहते हैं वो खाते हैं। तो ऐसा लिंक है। अगर आपको कोई और लिंक मिलता है तो आप बता सकते हो कमेंट सेक्शन में, ओके, वहाँ पर हम देखेंगे। चलो अभी आगे देखते हैं क्या है। यहाँ पे क्या है, one living thing can be a part of a number of food chains. क्या बोल रहे हैं कि जो जीव रहता है वो कई फूड चेन का वो हिस्सा हो सकता है, ठीक है। अब देखो अगर ये ग्रास हॉपर को चिड़िया खाती है तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ चिड़िया ही खाए। देखो इसको मेंढक भी खा सकता है, सांप खाएगा उसको, उसके बाद ये चील खाएगी। तो वही बोल रहे हैं कि एक जो जीव रहता है वो कई फूड चेन का हिस्सा हो सकता है। देखो यहाँ पे भी है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, तो वही बोल रहे हैं, ठीक है। आगे क्या है, that gives rise to a food web in nature. क्या बोल रहे हैं कि ये बढ़ावा देता है फूड वेब को प्रकृति में। जब एक ही जानवर को बहुत सारे फूड चेन बनते हैं एक ही जानवर के, तो वो उससे फूड वेब बनता है, ओके। अगर देखो सिर्फ ऐसा ही रहे, यहाँ पे देखो सिर्फ एक ही जानवर खाए, जैसे घास को खरगोश खाएगा, खरगोश को सांप खाएगा, तो ये फूड चेन होता है। लेकिन अगर वही देखो ये जो ये ग्रास हॉपर है वो घास को खाएगा, उसको चिड़िया खाएगी, मेंढक भी खाएगा, सांप भी, सांप उसको खाएगा फिर। तो इसको हम फूड वेब बोलते हैं जब बहुत सारे जानवर आ जाते हैं फूड चेन में। ओके, आगे देखो क्या है, यहाँ पे आपको दिया गया है the most important food in the food chain plants. देखो क्या बोल रहे हैं, सबसे खास जो खाना है फूड चेन में वो होता है प्लांट, मतलब पेड़ पौधे। क्योंकि बच्चों अगर ये रहेंगे ही नहीं तो जो जानवर है घास फूस खाने वाले वो क्या खाएंगे, उसके पास कुछ रहेगा ही नहीं तो वो जानवर मर जाएगा। और जो घास फूस खाने वाले जानवरों को, जो जानवर है वो भी मर जाएंगे क्योंकि उनको मांस खाने मिलेगा ही नहीं। ठीक है, चलो आगे देखो क्या है, every living things gets its food from the environment. क्या बोल रहे हैं कि जो हर एक जीव है उनको उनका खाना इन्वायरमेंट से मिलता है, अब बोल सकते हो प्रकृति से मिलता है। Many animals in the environment eat only plants. क्या बोल रहे हैं कि बहुत सारे जो जानवर रहते हैं इन्वायरमेंट में, प्रकृति में, वो सिर्फ प्लांट खाते हैं, सिर्फ पेड़ पौधे खाते हैं, पत्तियां ये सब खाते हैं। Other animals eat the animals that live on plants. क्या बोल रहे हैं कि और जो दूसरे जानवर रहते हैं वो ऐसे जानवर को खाते हैं जो सिर्फ पेड़ पौधे खाते हैं। अब समझ लो हिरन है, हिरन जो है वो सिर्फ पेड़ पौधा खाता है, लेकिन जो शेर है या बोल सकते हो टाइगर जो है वो ये जानवर क्या खाली हिरन को खाते हैं, ये घास फूस नहीं खाने जाते हैं। ओके, आगे क्या है, but plants make their own food in the presence of sunlight using water and the carbon dioxide from the air. क्या बोल रहे हैं, लेकिन जो प्लांट रहते हैं, जो पेड़ पौधे रहते हैं, वो खुद का खाना बनाते हैं। कैसे? सूरज की रोशनी, पानी और कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से। ठीक है, आगे क्या है, it means that plants are the main support of every food chain. क्या बोल रहे हैं कि इस, इसका मतलब ये हुआ कि पेड़ पौधे सबसे मेन, सबसे खास एक फूड है, खाना है फूड चेन में। ओके, अगर वो नहीं रहेंगे तो कोई नहीं रहेगा, ऐसा यहाँ पे बोलना चाहते हैं। देखो यहाँ पे जो प्लांट है, जो पेड़ अपना खाना कैसे बनाता है वो यहाँ पे आपको बताया है। ये देखो ये पेड़ है, पानी देखो अपनी जड़ों से पानी लेता है, अपनी पत्तियों तक लेके जाता है, और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड लेता है अपने अंदर जो, अ, हवा में मौजूद रहती है पहले से, और सूरज की रोशनी से अपना खाना बनाता है। खाना बनाने के बाद वो ऑक्सीजन बाहर छोड़ देता है। ठीक है, और जो प्रोसेस से ये अपना खाना बनाता है उसे हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। ओके, चलो अभी आगे चलते हैं आखिरी पेज पर। देखो यहाँ पे आपको क्या है, Environmental Balance. मतलब बच्चों जो हमारा मेन चैप्टर का देखो नाम था, क्या था, Environmental Balance. मतलब एनवायरनमेंट, हमारा जो प्रकृति है वो कैसे बैलेंस रहेगी वो, तो अब हम वो मेन पढ़ने वाले हैं। देखो क्या है, there are many food chains in our environment. क्या बोल रहे हैं कि हमारे एनवायरनमेंट में कई फूड चेन है जो हमने देखा है पीछे। ठीक है बच्चों, आगे क्या है, because of these food chains every living things gets it the food it needs and therefore continues to live.
क्या बोल रहे हैं कि इन फूड चेन्स के कारण हर एक जो जीव है उन्हें अपना खाना मिलता है अपनी ज़रूरत के हिसाब से और वह जिंदा रहते हैं। आगे क्या है, micro organisms living in the soil help the process of decomposition of plant residue, dead animals, excreta etcetera. क्या बोल रहे हैं कि जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मतलब कि बहुत छोटे छोटे जो जीव रहते हैं वो मिट्टी मतलब ज़मीन के अंदर रहते हैं और जो भी डिकम्पोजिशन का प्रोसेस मतलब कि जो जानवर है, मरे हुए जानवर या जो पेड़ पौधे का सड़ा गला हिस्सा है उसको डिकम्पोज करने में मतलब उसको गलाने में और मदद करते हैं। आगे क्या है, as a result substances that help the growth of plant are formed and get added to the soil. क्या बोल रहे हैं कि इसके कारण क्या होता है, जो भी सब्सटेंस है, जो भी चीज़ है जो पेड़ पौधों को बढ़ने में मदद करती है वो क्या होता है, वो गल के ज़मीन में जाकर मिल जाते हैं। Plant use them for their growth. और क्या होता है, जो पेड़ पौधे रहते हैं वो इनको अपने बढ़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, वो जल्दी जल्दी बढ़ते हैं, इनसे उनको पोषण मिलता, मिलता है प्लांट्स को, पेड़ पौधों को। ओके, देखो बच्चों यहाँ पे भी आप एक फूड चेन देख सकते हो। देखो ये सूरज है, सूरज की रोशनी से ये देखो पेड़ बढ़ता है, अपना खाना बनाता है और इसको ये जो जिराफ है ये खाता है। ओके, तो ये फूड चेन चलता रहता है। ओके, चलो भी आगे देखते हैं क्या है। आगे आपको है Thus, plants use substances in the soil for their growth, and when plants and animals die, the, decompos- the decomposition of their remain adds these substances to the soil once again. क्या बोल रहे हैं देखो बच्चों, क्या होता है कि जो पेड़ पौधे रहते हैं वो अपने अपने आप को बढ़ाने के लिए मतलब बढ़ने के लिए वो क्या रहता है, जो भी जानवर रहते हैं मतलब जो भी उनका गला हुआ जो रहता है मिट्टी के अंदर जो पोषण रहता है, प्लांट जो पेड़ रहते हैं उसको लेते हैं और उसकी मदद से बढ़ते हैं। और उसके बाद क्या होता है, जब जो भी पेड़ पौधे हो गए, जानवर हो गए, जब वो मर जाते हैं तो उनको वो गल के मिट्टी में मिल जाते हैं और वापस इसी का इस्तेमाल करके पेड़ पौधे बढ़ते हैं। ठीक है, वो आप हिंदी में सुनोगे खाद बोलते हैं ना, खेत में खाद डालते हैं, तो ये प्राकृतिक खाद बनती है बच्चों। जो जानवर मरते हैं तो पेड़ पौधे जो सड़ गल के गिर जाते हैं तो वो गल के मिट्टी में मिल जाते हैं, और जानवर भी, जानवर को जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं ये सब गला के मिट्टी में मिला देते हैं, जो पोषण का काम करते हैं पेड़ के लिए। ओके, आगे अभी देखो क्या है, this is an important cycle in the environment. क्या बोल रहे हैं कि जो साइकिल है ये एक बहुत ही खास साइकिल है हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे प्रकृति के लिए। ठीक है, आगे देखो क्या है अभी आपको, also living things get a continuous supply of water because of the water cycle. क्या बोल रहे हैं कि और जो जीव है उन्हें लगातार पानी मिलते रहता है वाटर साइकिल की वजह से। बच्चों वाटर साइकिल कैसा होता है हमने पिछले चैप्टर में देखा था। देखो ये सूरज की रोशनी की वजह से जो पानी है वो भाप बन के ऊपर जाता है और उसके बाद वो बादल बनता है। बादल जब ठंडा होता है, मतलब जो पानी रहता है, वाटर ड्रॉपलेट जब ठंडा होता है, तब वो क्या होता है, बारिश के रूप में हमारी धरती पे आता है, पृथ्वी पर आता है। तो ये साइकिल चलते रहती है जिससे हर एक जीव को पानी मिलता है, ठीक है। आगे क्या है देखो आपको, living things use oxygen from the air for breathing and give out carbon dioxide. देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि जो जीव, जो लिविंग थिंग्स है, मतलब जो जीव है हमारी पृथ्वी पर, वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, सांस लेते समय अंदर ऑक्सीजन लेते हैं और सांस छोड़ते समय वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बाहर छोड़ते हैं। आगे क्या है आपको देखो, plants use the carbon dioxide from the air for making their food. और क्या बोल रहे हैं, जो पेड़ पौधे रहते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं अपना खाना बनाने के लिए। Oxygen is given out in this process and gets added to the air again. और क्या होता है, जब पेड़ पौधे अपना खाना बनाते हैं उस समय क्या होता है, वो अपना खाना बनाने के बाद ऑक्सीजन बाहर छोड़ते हैं जो हवा, हवा में जाकर मिल जाता है। This too is a cycle in nature. और क्या बोल रहे हैं, ये भी हमारी प्रकृति में एक साइकिल है और बहुत ज़रूरी साइकिल है बच्चों। अगर पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो हम जो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं बाहर, तो वो उसको कोई भी रिसाइकल, मतलब उसको कोई भी ऑक्सीजन बना के नहीं छोड़ पाएगा। पेड़ पौधे नहीं रहेंगे तो हम, हम जिंदा नहीं रह पाएँगे। इसके लिए पेड़ पौधे हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ओके बच्चों, आगे क्या है देखो, there are several other such cycles in nature. क्या बोल रहे हैं कि नेचर में ऐसे कई और साइकिल होते हैं, ठीक है। जैसे हमने अभी पढ़ा है ना इतने सारे साइकिल, जो वाटर साइकिल हो गया और फूड चेन का साइकिल हो गया, और जो ऑक्सीजन हम लेते हैं बाहर छोड़ते हैं, फिर पेड़ उसको इस्तेमाल करके अपना खाना बना के कार्बन डाइऑक्साइड ले लेते हैं और उसके बाद ऑक्सीजन बाहर छोड़ते हैं। तो ऐसे ही तरीके के हमारे नेचर में प्रकृति की बहुत सारी साइकिल हैं। आगे क्या देखो, Thus, there is interaction amongst living things and between living and non-living non-living things in nature. क्या बोल रहे हैं कि इस कारण जो लिविंग थिंग्स है उनके आपस में इंटरेक्शन, तालमेल रहता है, और जो लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स है उनके बीच में भी आपस में तालमेल रहता है, इंटरेक्शन रहता है, ठीक है। आगे क्या देखो, the interaction go on continuously. और क्या बोले, जो इंटरेक्शन है, जो आपस में तालमेल है, ये लगातार चलते रहता है। This, this helps to maintain the food chains in the environment. और इससे क्या होता है, इसकी मदद से जो फूड चेन है हमारे प्रकृति में वो चलते रहता है, ठीक है। When the various cycles in the environment go on uninterrupted, environmental balance gets maintained. और क्या बोल रहे हैं कि जब कई जो साइकिल है हमारे नेचर में वो बिना किसी रुकावट के चलती रहती है, तो हमारा जो प्रकृति, जो हमारा एनवायरनमेंट है वो बैलेंस रहता है, उसमें बैलेंस मेंटेन रहता है, बरकरार रहता है, ठीक है। बच्चों देखो, अगर पेड़ पौधे नहीं रहे तो हमें भी खाना कहाँ से मिलेगा? तो ये देखो, ये बैलेंस रहना ज़रूरी है कि पेड़ पौधे अपना खाना बनाएँ और हम पेड़ पौधों को खाएं, ठीक है। पेड़ पौधे मतलब बच्चों वही आ, जो सब्जियां रहती है वो भी पेड़ पौधों में ही आती है ना, तो उसी की बात हो रही है। ओके, चलो अभी आगे चलते हैं, क्या है लास्ट में, यहाँ पे आपको बोला है ऑलवेज रिमेंबर, मतलब हमेशा याद रखो। क्या देखो, for the existence of living things it is important that environmental balance is maintain. क्या बोल रहे हैं कि जो जीव है, लिविंग थिंग्स है, उनके जिंदा रहने के लिए ये ज़रूरी है कि Environmental Balance जो है वो बना रहे। ठीक है बच्चों, क्योंकि उसी से सबको खाना मिलता है। अगर Environmental Balance नहीं बना रहा, पेड़ पौधे नहीं रहे, तो खाना किसी को नहीं मिलेगा, हर एक जीव मर जाएगा। ठीक है, चलो अभी आगे देखते हैं। हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया बच्चों। अभी देखो यहाँ पे क्या बताया, व्हाट वी हैव लर्न, मतलब कि हमने क्या सीखा। क्या है देखो, there are innumerable types of living things on earth. हमने क्या सीखा कि हमारे पृथ्वी पर बहुत सारे अलग-अलग तरीके के जीव हैं। There is interaction between living and non living things in the environment. और क्या बोल रहे हैं कि जो जीव है और जो मतलब जो लिविंग थिंग्स है और जो नॉन लिविंग थिंग्स है, इनके आपस में तालमेल रहता है, इंटरेक्शन रहता है। Different kinds of animals, plants and micro organisms are found in different region of the earth. और क्या बोल रहे हैं कि अलग-अलग तरीके के जानवर, पेड़ पौधे और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, मतलब जो छोटे-छोटे जीव रहते हैं, ये अलग-अलग धरती के, पृथ्वी के अलग-अलग हिस्सों में पाए जाते हैं। आखिरी में क्या देखो, the water cycle, various other cycles in food chains in nature help to maintain the balance in the environment. क्या बोल रहे हैं कि जो वाटर, वाटर साइकिल है और जो अलग-अलग तरीके की साइकिल है, फूड चेन है, इन सब की मदद से हमारी प्रकृति में इन्वायरमेंटल जो बैलेंस है वो बरकरार रहता है, वो मेंटेन रहता है। This balance has been maintain for thousand of years. क्या बोल रहे हैं कि ये जो बैलेंस है ये हज़ारों साल से मेंटेन्ड है। ठीक है, क्योंकि बच्चों अगर ये बैलेंस मेंटेन नहीं रहा तो हमें खाना नहीं मिलेगा, और हमें खाना नहीं मिलेगा तो क्या होगा बच्चों, हम, हमारी मृत्यु हो जाएगी। तो इस कारण हज़ारों साल से ये साइकिल चलती आ रही है, इसीलिए हज़ारों साल से इंसान जिंदा है। ओके, चलो अभी आ-, आगे देखो बच्चों, हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी क्वेश्चन आंसर है, तो ये क्वेश्चन आंसर आपको अगले वीडियो में मिल जाएगा, तो आप अगला वीडियो जरूर देखना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.